Hello and welcome back to tech box talk friends एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स आज हम लोग जो है कंप्यूटर के रिलेटेड लैपटॉप के रिलेटेड विंडोज़ के रिलेटेड बात करेंगे, क्योंकि हम लोग आजकल जो है वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस होता है वर्क फ्रॉम होम के लिए। और उसमें अगर आपको कुछ शॉर्ट कीज़ पता चल जाए जो है आपके लैपटॉप या कंप्यूटर या विंडोज़ की तो फिर क्या ही बात हो जाए। आपका काम थोड़ा आसान हो जाता है ऐसे में फ्रेंड्स। लेकिन अगर उसके पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे फ्रेंड्स। सपोज़ फ्रेंड्स अगर आप वर्किंग फ्रॉम होम कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा जो है एप्लीकेशंस, बहुत ही ज़्यादा टैब्स आपके ओपन है और मिनिमाइज़ किए हुए हैं, और ऐसे में अगर आपके पेरेंट्स या आपके कोई जो है रिलेटिव आपको एक काम दे दे कि भाई बिल भर दो या टेलीफोन का बिल भर दो या रिचार्ज कर दो, अभी आप जो है आपका डेस्कटॉप मेस नहीं करना चाहते, जो आपका प्रोफेशनल और जो आपका पर्सनल है काम उसे आप मिक्स नहीं करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप जो है एक नया डेस्कटॉप जनरेट कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको आपके keyboard पे Windows plus control plus D यानी डेस्कटॉप, ये जो है की आपको साइमल्टेनियसली क्लिक करना होगा, तो एक नया जो है डेस्कटॉप जनरेट हो जाएगा और जो आप जिस डेस्कटॉप पे काम कर रहे थे वो जो है पीछे की तरफ बैकग्राउंड में रनिंग करता रहेगा। यहाँ पे जो है आप नया बिल्कुल फ्रेश डेस्कटॉप होगा, कुछ भी मिनिमाइज़ किया हुआ नहीं होगा, कुछ भी एप्लीकेशंस जो है इस डेस्कटॉप पे आपको शो नहीं होंगे जो प्रीवियसली ओपन थे। यहाँ पे आप शांति से जो है आप अगला टास्क कर सकते हैं जो सेपरेट टास्क आप परफॉर्म करना चाहते हैं। टास्क परफॉर्म करने के बाद में भाई चढ़ तो गया, अब उतरेगा कैसे? अब प्रीवियसली जो मेरा डेस्कटॉप ऑन था मैं उसके ऊपर कैसे स्विच कर सकता हूँ? सो प्रीवियस डेस्कटॉप जिसके ऊपर आप आपका ऑफिस का काम कर रहे थे और अभी आप उस पर स्विच होना चाहते हैं, तो जस्ट आपको जो है Windows plus control plus right और लेफ़्ट की जो है आपका जो नेविगेशन की होता है राइट और लेफ़्ट, उसे आपको क्लिक करना है साइमल्टेनियसली। तो आप देखेंगे कि वो जो है डेस्कटॉप स्विच हो रहा है उस डेस्कटॉप पे जिस पर आप आपका जो है ऑफिस का वर्क कर रहे थे, और उस डेस्कटॉप के ऊपर स्विच हो रहा है जिसके ऊपर आप अपना जो पर्सनल वर्क आप परफॉर्म कर रहे हो, पर्सनल टास्क परफॉर्म कर रहे हो। अभी क्या है फ्रेंड्स कि आपने स्विच तो कर लिया, आपका जो पर्सनल वर्क था मम्मी डैडी का, पेरेंट्स का, जो भी लाइट बिल हो या कुछ भी बिल हो आपने पे कर दिया है। अभी आप चाहते हैं कि जो दूसरा वाला डेस्कटॉप वर्चुअल वर्चुअल जो डेस्कटॉप आपने क्रिएट किया था आप उसे क्लोज़ करना चाहते हैं, तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको विंडोज़ की कंट्रोल की प्लस एफ़ फोर की आपको साइमल्टेनियसली जो है आपको प्रेस करना होगा। तो आप जो है वर्चुअल डेस्कटॉप जो है आपने क्रिएट किया है उसे आप क्लोज़ कर पाएंगे फ्रेंड्स। अभी आप दोबारा से जो है आप जहाँ पे जॉब परफॉर्म जॉब का रिलेटेड काम कर रहे थे, प्रोफेशनल वर्क आप परफॉर्म कर रहे थे, वहाँ पे तो बहुत सारे विंडोज़ ओपन थे। अभी एट द सेम टाइम एक, एक ही क्लिक में अगर आपको सभी के सभी मिनिमाइज़ करना है तो उसके लिए जो है फ्रेंड्स आपको विंडो की प्लस डी ये की आपको प्रेस करना है। D means desktop, D stands for desktop. तो आपका जो है डायरेक्टली जितने भी विंडोज़ ओपन है सभी के सभी मिनिमाइज हो जाएंगे। अभी फ्रेंड्स ऐसा होता है कि कुछ ऐप्स जो है उसे आपको चालू करने के लिए, ऑन करने के लिए आपको बार-बार जो है आपके स्टार्ट मेनू में जाना है और प्रोग्राम्स में जाना है। ये सब का shortcuts करने के लिए आप जो है टास्क बार में उसे आप सेव करते हैं। Task bar in the sense जो लेफ़्ट कॉर्नर में नीचे जो आपको ऐप स्टोर किया है आपने, शॉर्ट कीज़ जो आपने प्रिवेंट किया है उसे टास्क बार कहते हैं। तो वहाँ से अगर आपको चाहिए कि आप ऑन करें विदाउट मूविंग योर माउस तो आपको क्या करना होगा, आपको प्रेस करना है विंडोज़ की प्लस वन, यानी कि जो पहला टास्क बार का ऐप होगा उसके लिए वन प्रेस करना होगा। टू जो दूसरा वाला टास्क बार का अगर आपको एप्लीकेशन ऑन करना है तो टू प्रेस करना होगा, अगर तीन नंबर वाला ऑन करना है तो थ्री प्रेस करना होगा। जी हाँ friends, that's the way it works. Video अगर आपको पसंद आ रही है फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मुझे सपोर्ट करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं कि वीडियो का कौन सा वाला जो शॉर्ट की है वो आपको जो है कन्वीनियंट लगा और आपके यूज़फुल लगा आपके लिए। और ये सब जो चीज़ें आप करेंगे फ्रेंड्स तो मुझे और प्रोत्साहन मिलेगा न्यू वीडियो बनाने के लिए। तो जस्ट मैं सिर्फ यही चाहता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सपोर्ट करें। अभी होता क्या है फ्रेंड्स कि हमें मोबाइल की आदत हो जाती है, मोबाइल में हम बैकग्राउंड में म्यूज़िक सुनते रहते हैं या कुछ वीडियो हम प्ले करते हैं और साइमल्टेनियसली हम कुछ ना कुछ काम उसमें करते रहते हैं। तो पीसी लैपटॉप में भी आप at the same time dual screen या स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ करके आप जो है multiple things multiple task perform कर सकते हैं और आप जो है इसका जो है बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं आपके काम में, आपको जो भी आप जो टास्क परफॉर्म कर रहे हैं उसमें। तो स्प्लिट स्क्रीन को आप अगर आपके जो है लैपटॉप पे ऑन करना चाहते हैं तो उसे आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको विंडोज़ की प्लस नेविगेशन की यानी कि राइट एंड लेफ़्ट वाला जो की है वो यूज़ करना है फ्रेंड्स। तो जो क्या होगा कि आप जो भी स्क्रीन है आपको जो आपके लैपटॉप पे जो स्क्रीन ऑन है आप उसे रीलोकेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि अगर आप इस स्क्रीन को लेफ़्ट साइड में रीलोकेट करना चाहते हैं तो विंडोज़ प्लस लेफ़्ट का जो है आपको नेविगेशन की दबाना है। और जैसे कि जो राइट साइड में है जो स्क्रीन आप देख सकते हैं, इसे अगर आप नीचे बॉटम की तरफ शिफ्ट करना चाहते हैं तो विंडोज़ प्लस बॉटम का जो है नेविगेशन की आपको प्रेस करना होगा। अगर आप इसमें और स्क्रीन ऐड करना चाहते हैं, सो पर्टिकुलर स्क्रीन जो आपको शिफ्ट करना है उस पर आपको क्लिक करना है और विंडोज़ प्लस अप की आपको प्रेस करना है। है ना सिंपल फ्रेंड्स? और शायद हम में से बहुत से लोगों को ये पता भी नहीं होगा ये जो है कीज़ और ये शॉर्ट कीज़ के बारे में। अभी फ्रेंड्स काम करते वक्त आपने कोई डेटा डाउनलोड किया था और वो आपसे जो है मिसप्लेस हो गया है, आप उसे ढूंढ नहीं पा रहे हो और अभी आपको जो है फाइल एक्सप्लोरर का यूज़ करना है, तो उसे भी आप विदाउट आपका माउस को मूव किए बिना आप जो है क्या कर सकते हैं कि सिंपली विंडोज़ की प्लस ई आपको साइमल्टेनियसली प्रेस करना है और आप फाइल एक्सप्लोरर आपका जो है ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स आपके जो है बॉस ने आपको कोई डेटा भेजा है और आपको बोला है कि भाई इसको रेफ़र कर लेना, ये डॉक्यूमेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट है, इसे रीड कर लेना। और अभी क्या है वो छोटे छोटे फॉन्ट्स में लिखा हुआ है, अभी आपको जो है मैग्नीफाइंग ग्लास की ज़रूरत है, तो आपको फिजिकली मैग्नीफाइंग ग्लास को होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। सिंपली आपको क्या करना है, आपको विंडोज़ की प्लस जो है आपको प्लस और माइनस जो नम लॉक के इधर आपको मिलता है, नम की के इधर प्लस एंड माइनस का जो आपको की मिलता है, तो मैग्नीफाइंग जूम इन करने के लिए आपको प्लस की जो है वो होल्ड करना है विंडोज़ की के साथ में, और मिन जो उसको जूम आउट करने के लिए जो है आपको माइनस की का यूज़ करना है फ्रेंड्स। अब जूम इन जूम आउट तो कर लिया है, कोई डेटा जो है आपने रेफ़र कर लिया है, उसका कोई पॉइंट आपको हाईलाइट करना है या आप चाहते हैं कि ये पॉइंट को आप स्टोर करें या सेव करें, अब उसे आपको जो है स्क्रीनशॉट निकालना है, तो आपको सिंपली क्या करना है फ्रेंड्स, आपको विंडोज़ की एंड प्रिंट स्क्रीन की जो है वो आपको साइमल्टेनियसली प्रेस करना है और आपका स्क्रीनशॉट जो है वो सेव हो जाएगा हार्ड ड्राइव में, जो कॉमन फोल्डर होता है स्क्रीनशॉट का उसमें, और आप जो है फाइल एक्सप्लोरर का यूज़ करके उस फाइल को जो है एक्सेस कर पाएंगे।
सिंपली
होपफुली अब तक के जो अमेजिंग शॉर्ट कीज़ है और जो कुछ नए शॉर्ट कीज़ आपको जो है देखने के लिए मिले हैं वो आपको पसंद आ रहे हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अभी काम करते समय फ्रेंड्स अगर आपको जो है जैसे वाईफाई टर्न ऑन करना है या ब्लूटूथ टर्न ऑन करना है, इसके अलावा लोकेशन या एक्स एक्स्ट्रा आपको जैसे कि मोबाइल में नोटिफिकेशन पैनल होता है उसे एक्सेस करना है, तो आपको विदाउट आपका माउस यूज़ किए बिना आपको जो है सिंपली आपको Windows plus Windows key plus A press करना है, क्योंकि नोटिफिकेशन सेंटर को एक्शन सेंटर भी कहा जाता है। अब काम करते समय अगर समझो आपको एक्सटर्नल विंडो जो है आपको अटैच करना है या उसके साथ में जो है कंपाइल करना है, उसके लिए आपको जो है सेटिंग्स में जाने की ज़रूरत होगी। तो आप जो है सेटिंग्स में अगर जाना चाहते हैं, सिंपली विंडोज़ की प्लस आई ये की जो है आपको प्रेस करना है साइमल्टेनियसली और जो है सेटिंग्स आपके सामने ओपन हो जाएगी। फ्रेंड्स, काम करते करते शाम हो गई है, अभी आप जो चाहते हैं कि आपका मूड थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाए, उसमें आप जो है गेम खेल रहे हैं फ्रेंड्स, और गेम खेलते खे, खेलते हुए अगर आप जो है एक अनएक्सपेक्टेड मूव आ गया या कुछ ऐसा हो गया कि आपने डुप्पल में चिकन डिनर मार लिया है, अभी आपको जो है इसका स्क्रीनशॉट लेना है या आप जो है पूरा गेम रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको जो है गेम के ड्यूरेशन में, गेम के बीच में आपको जो है गेमिंग बार अनेबल करना होगा। सो उसे करने के लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिंपली आपको विंडोज़ की प्लस जी प्रेस करना है फ्रेंड्स, और आपका जो है game pad sorry game bar आपका जो है वो ओपन हो जाएगा। गेम बार में आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं, मल्टीपल फीचर्स मिलते हैं और आप जो है उसमें और भी कुछ बहुत कुछ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप जो है उसका शॉर्ट की प्रेस कर सकते हैं, जैसे कि विंडो की प्लस अल्ट और प्लस प्लस प्रिंट स्कैन जो की है आप आ, आ, क्लिक करते हैं साइमल्टेनियसली तो जो है स्क्रीनशॉट ले लिया जाएगा। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि स्क्रीन रिकॉर्ड हो तो विंडोज़ की प्लस अल्ट की प्लस आर की आप क्लिक करते हैं तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। विंडोज़ की अल्ट की एंड आर की का यूज़ कर, एम की का यूज़ करके माइक जो है म्यूट एंड अनम्यूट किया जा सकता है। साथ ही साथ गेम बार में आपको जो है सीपीयू एंड जीपीयू का और वी रैम का, रैम का, एफपीएस का परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है फ्रेंड्स। गेम तो आपने खेल लिया, अभी जो है आपकी सिस्टर का जो है बर्थडे आने वाला है और आप उसे सरप्राइज़ देना चाहते हैं, आप उसके लिए एक सरप्राइज़ गिफ्ट जो है वो ऑनलाइन सर्च कर रहे हो, चूज़ कर रहे हो और उसी समय जो है आपकी सिस्टर ही आपके सामने आ गई है और अभी आप चाहते हैं कि उसे वो चीज़ ना दिखाई दे और आप इमीडिएटली जो है आपका पीसी जो है, कंप्यूटर, लैपटॉप जो है लॉक करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, सिंपली आपको विंडोज़ की प्लस एल की, L stands for the lock, आपको प्रेस करना है और आपका जो है पीसी लॉक हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इन सभी हॉट कीज़ में से आपको जो है कौन सी कन्वीनियंट लगी शॉर्ट की ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कंटेंट्स को लाइक एंड शेयर करें। Don't forget to press the bell icon. धन्यवाद एंड जय हिंद।